अब next, जो हे, topic है, हो के है हमारे पास, velocity है, अब देखिए कहा, velocity को इस भाइन करेंगे हो, the displacement covered by the body unit time, it's called velocity, के body ने कितना displacement cover किया है, unit time में, unit time है, specific time में, के body ने कितना displacement cover किया है, हो क्या कहलाएगा हमारे पास, velocity के लाएगा अब दीख़ें velocity का formula क्या होगा हमारे पास velocity उकोल्स displacement upon time with expected time कितने time है, कितना displacement cover किया है, थीक तो अब velocity vector quantity है हमारे पास vector quantity को हम उसकी ओपर एक arrow लगाते हैं जिसे हम differentiate कर सकते हैं कि scalar quantity है vector quantity जब भी वेक्र quantity होगी कि उसके उबर चैनल अब हका एक एत्वर होगा ठीक है और इब्गुल स्गेस्टेश्मेंट क में और इसकी आपार एक पत्रुमित्र में स्पेस्थमेंट को convert जिक्याविशित प्राइब गस्टी इन फीलसिटी के टाइप्स पढ़ेंगे एए टाइपक गिरिंव Y स्पीड और डायरेक्शन क्या हो चींज ना हो ठीक है सेम स्पीड से और सेम डायरेक्शन में क्या करें बोड़ी मूफ करें तो उस स्पीड को हम क्या कहेंगे इनिफॉर्म विलॉसिटी कहेंगे ठीक है ऐसी स्पीड बोड़ेंगे इसके स्पीड और डायरेक्शन चींज ना ह तो उस velocity को क्या कहेंगे हो, uniform velocity कहेंगे, variable में क्या होगा, change होगा, velocity में दो तरस से changing आता देखेंगा, velocity of the body changes either, its speed changes or direction, और both of them, such a velocity is called variable velocity, ऐसे velocity body की, जिसमें क्या हो, direction की वज़े से changing आई या उसकी speed में changing की वज़े से velocity का अंदर change आए, या दोनों के अंदर एक साथ change आए, velocity इस़ब भी चेंज हो रही है, एक साथ साथ और उसकी direction भी change हो रही है, बोडी की speed के अंदर तो ऐसी velocity को हम क्या कहेंगे variable velocity variable means vary करना vary means change होना time to time change होना इसी तरह हमारे पास है next next हमारे पास है average velocity average में क्या होगा if we divide total displacement बोडी ने जितना displacement cover किया है उसको अगर हम divide करो total time taken by the moon body जो हमारे पास velocity आएगी वह हम भी हमारे पास average velocity अगर हम total displacement को अगर हम total time से क्या करें divide करें तो हमारे पास velocity आएगी वह हमारे पास average velocity के लाएगे तो अगली average velocity distance upon time तो हमारे पास average velocity की the visual velocity का फापुला है